नमस्कार दोस्तों, अप्रैल महीने में अक्सर एक रोग हमारे गन्ने की फसल में देखने को मिलता है, जिसका नाम है तना छेदक। तना छेदक पर यदि हम सही समय पर कंट्रोल नहीं करते हैं, दवा का यूज नहीं करते हैं, तो रोग काफ़ी अधिक हमारी गन्ने की फसल को नुकसान पहुंचाता है। इसके साथ साथ दोस्तों कुछ ऐसी दवाओं को यदि हम यूज कर देते हैं जिसका बढ़िया लाभ नहीं मिलता है, तो आज दोस्तों मैंने पिछले वर्ष एक वीडियो में बताया था कि कोराजन और कवर और एम्प्लीगो में से हमको कौन सी दवा का यूज करना चाहिए। कोराजन और कवर का यूज मैंने पहले ही कर लिया था तना छेदक के लिए। आज जो हम यूज करने जा रहे हैं वो एम्प्लीगो दवा को हम अपने गन्ने की फसल में डालने जा रहे हैं। कितनी मात्रा हमको एक एकड़ में डालनी है, प्रति पंप हम कितनी डालेंगे, कितना लगभग खर्चा आएगा, कैसे हमको यूज करना है और क्या रिजल्ट है, वो हम पूरा इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं। जिससे दोस्तों जो आपके मन में एम्प्लीगो के बारे में कोई डाउट था या कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि हमको इस दवा का गन्ने में यूज करना ठीक रहेगा या नहीं ठीक रहेगा, तो क्लियर हो जाएगा। पहली चीज़ दोस्तों इसमें बता दें आपको दो दवाएँ मिलती हैं जो आपको कोराजन और कवर में नहीं मिलती हैं। इसमें लैम्डा साइलोथ्रिन पाँच परसेंट के करीब मिलता है और क्लोएंट्रानिलिप्रोल दस परसेंट के करीब मिलता है। ध्यान देना है दोस्तों, उसमें साढ़े अट्ठारह परसेंट के करीब मिलता है, लेकिन इसमें दस परसेंट के करीब मिलता है। इसलिए जो भी आप डोज देंगे वो बढ़ा कर देनी पड़ेगी। वैसे भी दोस्तों मैंने हमेशा कहा है कोराजन कवर के बारे में कि जो मात्रा आप 150 ml डालते हैं, मैंने कभी नहीं डाला है, फिर भी मुझे अच्छा रिजल्ट मिला है। तो इसकी डोज आपको कितनी प्रयोग करनी चाहिए या मैं कितनी यूज कर रहा हूँ वो हम अपनी यूज करने की बता रहे हैं। इसको मैंने जो यूज किया है प्रति पंप मैंने 20 ml दवा डाली है। इस हिसाब से एक एकड़ में मैंने 200 ml दवा डाली है, क्योंकि इसकी मात्रा थोड़ी कम, परसेंटेज मात्रा क्लोएंट्रा की जो है वो थोड़ी कम होती है, इसलिए इसकी डोज आपको बढ़ा कर देनी पड़ेगी। यानी 200 ml करीब एक एकड़ में आपको इसको स्प्रे करना पड़ेगा। इसमें दोस्तों दो दवाएं हैं जिससे और भी थोड़ा हमको अच्छा रिजल्ट दिया है, वो रिजल्ट आपको हम आगे दिखाएंगे भी, क्योंकि दोस्तों मेरे गन्ने में के साथ साथ मैंने उड़द की भी बुआई किया है, क्योंकि ट्रेंच गन्ने की हमने बुआई की है तो साथ में मैंने उड़द लगाया है। यदि आप मूंग या दूसरी फसलें भी लगाते हैं तब भी आपके लिए ये थोड़ा बेटर साबित होगा, क्योंकि जो लैम्डा साइलोथ्रिन दवा होती है ऊपर जो पत्तियों पर रोग लगते हैं उसको भी कंट्रोल करता है, यानी जो उड़ करके कीट इधर उधर से आक्रमण करते हैं उसको भी ये कंट्रोल करता है। जबकि क्लोएंट्रानिलिप्रोल जो है वो सिस्टेमिक है, पौधे के अंदर से जा कर के जो है पौधे को आपको सुरक्षा देता है, तो इसलिए आप इसका यूज कर सकते हैं थोड़ा बेटर रिजल्ट के लिए। यूज आपको सेम जैसे कवर या कोराजिन यूज करते हैं वैसे ही आप इसका भी यूज कर सकते हैं, यानी सूखे खेत में आपको स्प्रे कर देना है। स्प्रे आपको पौधों के करीब करना है और उसके बाद आपको सिंचाई कर देना है। सिंचाई के बारे में बहुत से किसान भाइयों के मन में एक भ्रांति रहती है, तो वो भी आपको बता देते हैं दोस्तों। सिंचाई आपको ना तो बहुत गहरी करनी है और ना तो बहुत हल्की करनी है। लगभग चार से छः इंच तक आपको खेत में पानी भरना है। यदि आप इससे ज़्यादा पानी भर देते हैं तब भी पौधा ख़राब होने का चांस बना रहता है, क्योंकि गर्मी ज़्यादा होती है इसलिए पौधा गलने का चांस रहता है। यदि आप इससे हल्की सिंचाई करते हैं तो होता क्या है, जब आप कोई सिस्टेमिक दवा इस प्रकार की देते हैं जो जड़ों के माध्यम से पहुँचे तो उसको लगभग 10 दिन तक तो पर्याप्त नमी खेत में होना, यानी जड़ों तक 10 दिन तक लगभग नमी अच्छी होनी चाहिए। तो इसलिए जब आप इसकी चार से छः इंच सिंचाई कर देंगे तो 10 दिन तक नमी मिल जाएगी। लेकिन यदि आप हल्की सिंचाई करते हैं तो तुरंत आपको बाद में तीन से चार पाँच दिन के बाद फिर से सिंचाई करनी पड़ेगी। उसके बाद आप देखेंगे कि खरपतवार काफ़ी उग जाते हैं, जिससे पौधा कमज़ोर होने के चांस बन जाते हैं। तो आप एक सिंचाई करते समय भी इस बात का ध्यान रखें, जिससे आप जब निराई गुड़ाई करने का समय हो या बाद में आपका पौधा काफ़ी अच्छा चले। अब यहाँ पर दोस्तों मैं रिजल्ट भी दिखा रहा हूँ। अब मैंने ये सब काम करने के बाद दोस्तों अब मैं गुड़ाई करने वाला हूँ और गुड़ाई करने के समय आप देख सकते हैं कि गन्ना मेरा कितना अच्छा हो गया है। जो रोग भी दिखाई पड़ते थे, जो रोग कीटों का असर था, वो भी ख़त्म हो गया है। अब एक समस्या और भी देखने को, पत्ती लपेटने वाली जो एक गन्ने में समस्या देखने को मिलती है, वो भी हमारे खेत में कहीं नहीं दिखाई पड़ रही है और रिजल्ट आपके सामने है। तो अब आपके हिसाब से इसको यूज करना चाहें तो आप यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये कोराजन और कवर के हिसाब से काफ़ी सस्ती भी आपको ऑफलाइन मार्केट में मिल जाएगी। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और मैंने अभी तक क्या-क्या यूज किया है जो आपको इतना अच्छा गन्ना दिखाई पड़ रहा है, वीडियो में पूरी जानकारी चाहते हैं तो उसके लिए भी आप कमेंट कर सकते हैं, बता सकते हैं, मैं उस पर भी आपको जानकारी दूंगा। धन्यवाद।